कैसे लोग हैं ये, जो दूसरों की मजबूरी को अपना व्याबार बना लेते हैं, खुद तो कुछ बना नहीं सके, दूसरों की बनी-बनाई चीजों को सब्द करते हैं। चिंता की कोई बात नहीं है, ये बिलकुल ठीक है, बस अब आप अपना ख्याल रखियें, इनकी जिम्मेदारी अब आप पर ही है, जिन्दा रही तो, ऐसी बाते नहीं करते बड़ी दूदी, बना, तू तो सब तो जानती है, जब ये थे, तो चार पैसे घर में आ रहे थे, फिर बिमारी इनको ले गए, अब तो हम भी पडूसियों की दया पे पल रहे हैं, और पता नहीं, कब तक चलेगा इसा। आपने कुछ काम करने के बारे में सोचा है, किस काम के लाहिक हूँ मैं सनिहा जी, पत्पन से लेकर अब तक, मुझे सिर्फ यही सिखाया गया, रुगाई कैसे बनना, और फिर माँ, मैंने कोई और जीवन देखा ही नहीं, सनिहादी, इनके लिए हम बानफता में कुछ कर सकतेंगे? हाँ, मैं अभी यही सूच रही थी, कुछ तो करना ही होगा, क्या आप कुछ काम करना चाहेंगी? हाँ, कोई भी इस्जत का काम होगा तो मैं करूगी, आप जो कहेंगे मैं करूगे, इस्जत का मतले हैं? जो के बात किसी के जुबा पर नहीं आती है, पर ये मर्त पीना, विद्वा को गाउं की लुगाई समझते हैं. क्या बात हुए अदी? बताओ. अब इनके चिता भी ठंडी नहीं हुए थी, और रात को दो मर्त. कौन थे वो लो? आप हुमें बताईए, हम उन्हें कालून के हवाले कर देंगे. देखे, मैंने जैसे तैसे करके पुसीबर ताल दी. मजे किसे से कोई बदला दे ही लेना. बचा बस अपने बच्चों की खुराग चाहते हैं. आप फिक्र मत कीजिए. आप और आपका फरिवार हमारी जिम्मेदारी है. मैं कुछ भी कर सकती हूँ, मैं कुछ भी कर सकती हूँ. सुनेहादी, यह प्रकाष्जी है. अमस्ते. और यह इनके पतनी सरूज, नमस्ते, नमस्ते, आप क्या करते हैं प्रकाश्ची, जी करता था, प्राइवेट की नौकरी, बीमारी में ड्यूटी पर जाना सका, और नौकरी हाथ से जाती है, उझे माफ करेगा, उझे पता नहीं था, कोई बात नहीं, मैं समझता हूँ, घर देखकर तो सब को यहीं लगे, यहाँ, खाते बिते लोग रहते हैं, ऐसा था भी, पर यह बिमारी आने से पहना, स्लिया जी, हम लोग गरेबी से उब रहे हैं, इनकी नौकरी मिलने के बाद, हमारी जिंगी का एक बहुत बड़ा सपना सच हुआ, हमारा अपना घर, हमारी और हमारे बच्चों की अपनी दुनिया, आज तो हम अपने ही घर में चार दिनों के मेमाद हैं, पर ऐसा कैसे हो गया, हम देनारे घर हमने कर्जा लेकर बनाया, और उस कर्जे को चुकाने के लिए, इनकी तंखा काफी थी, लेकिन फिर इनकी बिमारी और उस कर्जे को चुकाने के लिए, हमें और कर्जा लेना पड़ा, सब कुछ गिर्वी रखना पड़ा, घर, जेवर, यहां तक कि घर के पीतल के भरतन पी, रखम भी हसारों में है, हमने मजबूरी में अपना सथ कुछ गिर्वी रखती है, और अपना में अपना प्रखती है, वो कौन? दिगंबार उसने हमसे कहा कि पास साल तक तो फिक्र नहीं करो, लेकिन अब कहता है कि सूच सबे सारा पैसा वापस कर दो, वरना हमारा सब कुछ जफ्ट कर लेगा, हमें, हमें सड़क पर लाकर खड़ा कर देगा, हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हमने उसकी इमानदारी पे बहुसा करके, उसको कौडियों के दामों में बेज़े, नहीं प्रकाश्ची, हम ऐसा कुछ नहीं होने देंगे, क्या आपके पास वो करजी की कागजात हैं? क्या आप वो मुझे दिखा सकते हैं? अब इनके चिता भी ठंगी लगे थी, और राद को दो मर्थ। सुच सवे सारा पैसा वापस कर दो, करना हमारा सब कुछ जब्त कर लेगा, हमें, हमें सडक पर लाकर खड़ा कर देगा, और हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हमने उसकी इमानदारी पे बहुसा करके, उद को कौडियों के दामों में बेज देंगे, कैसे लोग हैं ये, जो दूसरों की मजबूरी को अपना व्यापार बना लेते हैं, खुद तो कुछ बना नहीं सके, दूसरों की बनी बनाए चीज़ों को सब्त करते हैं, ये तो रोज की बात है, मामूली है, क्या कहते हैं, नॉर्मल, क्यों है ऐसा, हम कुछ करते क्यों नहीं, तुम्हें गुस्सा नहीं आता पना, ये तो आप किसी भी गरीब से पूछ सकते हैं लीदी, खाली पेट किसी को गुस्सा आ ही नहीं सकता, उस बेचारे के लिए तो भीक मागना सबसे बड़ी हमत का काम होता है, तुम ऐसा सोचती हो, हाथ पहलाने से पहले अपने अंदर के इंसान को कुछलना पड़ता है इसनेहादी, स्टेहादी, अगर आप ही ऐसे रोब पड़ेंगे तो फिर दूसरों का क्या होगा, हलो, तुम कैसी हो? हाँ, मैं स्निहादी के साथ कार में हूँ, मैं अपनी सागे के साथ अखेला हूँ, उसी जगा जहाँ हम मेले थे, हाँ, मैं भी फोन रखती हूँ, ने, ने, एक मिनट, जल्दी, मैं तुम्ही बताने के लिए फोन किया है, कि जो चीज में तुमारे लिए बना रहा हूँ, उसे बनाने में मुझे बहुत मजा रहा है, अब, अब तुम फोन रख सकती हूँ, तैंक यू, चुमारे लिए थाए, तैंक यू, चुमारे लिए लिए रहा हूँ, तैंक यू, क्या मजा करें आपके आने के अंदाज पे दिल से है सदाई आप तो आ गए अंदर अगर शर्म ना आई बगवास सुनने नहीं आया हूं तुमारी आपे में अरो तो हम सुन लेते हैं भाई आपके बगवास बैठिये तो सही मधोक खेलो मत मेरे साथ बहुत महंगा पड़ेगा आवाज नीचे रखिये बाबा पहलवान कान हमारे एक्टम सोडॉल हैं आपके दिल की धड़कने तक सुन करते हैं तो मेरे तीन आदमी अंदर क्यों है आप उनकी जागे ले लिजे अभी छोड़ देते हैं देखो मैं उनकी जमानत देने को तयार हूं जमानत तो अदालत से होगी बाबा पहलवान और इस केस में अ उनकी आइडेंटिफिकेशन परेड और इस बीच अगर वो 921 हो गये तो इसलिए कानून हमें हग देता है उनकी हिपास्त करने का ये आइडेंटिफिकेशन परेड बाबा पहलवान के कुछ मुझरे मैं से होते हैं जन्हें चेहरे से पहचानना पड़ता है और आपका क्या आपको कौन नहीं पहचानता है उन्हें छोड़ दो सारी बत्तमीजी माफ कर दूगा बिलकुल हो जाएगा पशर्त है कि आप कानून की मदद करें कैसे आप उन्हें पहचानन और एक स्टेट्मेंट दे दें कि तुम्हारे बुच छोड़े ही मुझी लेगा है और सरकारी क सामने बैठा हूँ आपके दिख नहीं रहा हूं क्या मदोग जिस दिन मेरी तीसरी हांख खुल गई ना उस दिन समझ में आएगा तुम्हें के बाबा पहलवान कौन सी नचर से दिखेगा बाबा पहलवान कभी सोचा है आपने कि तीन आखो वाला चश्मा आप पर चेहरे पर चैसो दिखेगा क्या मत्रों आखो नोक्तर सुनेहा मात्तूर जोड़ा है आप प्रकार्ची के सारे पैसे सूथ समेत मैं आपको लोटा हूँ और आप उनके घर, जमीन के काज़जात, उनके जेवर मुझे लोटा हूँ यह रहाची है, डॉक्तर साइब, ऐसे कैसे हो साथ, आपको तो रखम से मतले है ना, देखिये मैडाओ, पहले कुछ काज़ी कारवाई पूरी करनी होती है, जिसने करजा लिया है उसको यहाँ आना पड़ता है, और फिर इन काविजों पे तस्थखत करने होते हैं, समझी है, स यह लिजिए, पाववरा फटर्णी, जो दस्तकत करने हैं, जहां करने हैं, मैं करने हैं, अच्छा मडम, क्या हम जान सकता हूं, कि एक डॉक्टर के पास इतने सारे पैसे कहां से हैं? कोई-कोई, और धंधा करती है क्या, है, यह, सबाल समभाल कर, बात करो, पनना, गरज हमारी है, बैसे देखा जाए, तो गरज हमारी भी, सिधी सिवाद, आप हमारी गरज पुरी कर दो, हम आपकी पुरी कर देते हैं, क्याना क्या चालते हैं? मेडम, आप हमसे हाथ मिला दो बहुत फायदे हमर हो गी आप कैसा फायदे हो गी अंदर भी अकम रहा है जो वहाँ चलते हैं बैठे बाप हे चलते हैं समझ रही हो नहीं दो को सौधा करना है तो करो वरना हमरा वक्त वरवादी को समझे के नहीं अरे मैडम सीधी से लेन दिन के बाद है एक हाथ दो अब दूसरे हाथ लो अब आप इतनी भी नादान तो नहीं है इस बात को समझती है अरे मैडम हम गाउवाले है अलाड नहीं है इशारे हम भी समझते है यूही नहीं है आई है आप यहाँ दिकंबर अगर मैं चाहूँ तो तुम्हें एक चांटा मार कर तुम्हारी इस बत्तमीजी का जवाब अभी यहीं दे सकते है और सरा सोचो जब गाउवालों को तुम्हारी इसलिए पता चलेगी तब क्या हो क्यों पन्ना हो गई ना थी कोड़ी बाफ करना अगरता स्वीर थोड़ी हिर्डोल गई हो जाए पर बागी सबकुछ आए इसमें मुझे नहीं लगता कि दिगंबर जी को इस बात कर कोई गुरा लगेगा दिखाओ सरा मैडम स्रीदी चे लें देन की बात है एक हाथ दो तूसरे हाथ लो हाथ तो क्या कह रहे थे तू लें देन यह लो अपना चेक और प्राकाश जी की जमीन की काग्जार जेवर सब कुछ अभी इसी वक्त मुझे लोटा तो जी जो आपके ही है तुम्हारी सारी पाच्चीत इस फोन में है अगर तुमने कोई गडबड करने की कोशिश की ना तो तुम्हारी सारे पोल खुल जाएगी बर बागो जो आज की कहानी हमें एक बात सोचने पर मजबूर करती है जब एक औरत विद्वा होती है तो वो सिर्फ अपने पती को नहीं खोती है साथ ही घर की आमदनी उसकी और उसके बच्चों की सुरक्षा मानोन का भविश्य ही चिंजाता है संकट में लोगों को भाशन की नहीं होता बलकि सहानूप होती है सहायता और सहारे की जरूरत होती है हर व्यक्ति और समाज का ये फर्ज बनता है कि इस नाजुग घड़ी में वो अपनी इंसानियत और सामाजिक जिम्मेदारी पर डटे रहे जिन लोगों ने अपनों को खोया है या अपना कुछ खोया है उनकी मदद करे उनके जखमों पर मरहम लगाए उनके आंसूं को पूछे बुझने नहीं है देना बस दिये जलाना है अंधेरे से क्या डटना बस लौ जगाना है आंधी हो या तूफा बस लड़ना है हम जब साथ हूं हर जंग में चीप भर सकते हैं, हम जब साथ हूं हम कुछ भी कर सकते हैं, देखते रहिए मैं कुछ भी कर सकते हूं रंगों की खुश्बू को कोख में भर सकती हूं, एक नई चान को सासों में भर सकती हूं, मैं ये भी, मैं वो भी, मैं कुछ भी कर सकती हूं मैं कुछ भी कर सकती हूं